दोस्तों, अगर आपने भी Sovereign Gold Bond Scheme के द्वारा सोने में इन्वेस्टमेंट करने की सोच रखी होगी तो आपके मन में कई प्रकार की शंकाएं व सवाल होगी। तो इस वीडियो में मैं आपकी सभी प्रकार की जो शंकाएं और Doubts हैं मन में वो दूर कर दूंगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख के आप भी जो आपके मन में शंका व सवाल है वो दूर कीजिए। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। अगर कोई भी व्यक्ति Sovereign Gold Bond Scheme में इन्वेस्ट की सोच रहा होता है तो उसके मन में सबसे पहला सवाल यही आता है कि एसजीबी स्कीम में जो है इन्वेस्ट कैसे करें। तो दोस्तों, इसका आंसर है कि आप इस स्कीम में ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों ही तरीके से जो है इन्वेस्ट कर सकते हो। ऑनलाइन इन्वेस्ट से कुछ फ़ायदा होता है क्या, यानी अगर हम ऑनलाइन इन्वेस्ट करते हैं तो उससे कुछ फ़ायदा है क्या? तो हाँ दोस्तों, इसमें अगर आप ऑनलाइन इन्वेस्ट करते हैं तो एक ग्राम पर आपको पचास रुपये की जो है छूट मिलती है। यह सोना कितने कैरेट का होता है? तो यह सोना जो है इसके द्वारा आप सोना जो खरीदोगे वो 24 कैरेट व 99.9% जो है शुद्ध होता है। क्या एसजीबी स्कीम का जो बॉन्ड होता है वो सरकारी होता है? तो हाँ दोस्तों, इस स्कीम के द्वारा जो हमारे को बॉन्ड मिलता है वो सरकारी होता है। एसजीबी स्कीम का जो बॉन्ड है वो कौन जारी करता है? तो इस स्कीम का जो बॉन्ड है वो आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जो है जारी किया जाता है। एसजीबी स्कीम में निवेश पर सालाना कुछ ब्याज भी मिलता है क्या? हाँ तो दोस्तों, अगर आप एसजीबी स्कीम के द्वारा सोने में इन्वेस्ट करते हो तो आपको सालाना 25% जो है इसके द्वारा इंटरेस्ट मिलेगा। एसजीबी स्कीम में लोन सुविधा है क्या? अगर दोस्तों आप एसजीबी स्कीम के द्वारा सोने में इन्वेस्ट करते हो तो इसमें लोन की सुविधा भी है, यानी ज़रूरत पड़ने पर आप जो है इस स्कीम के डॉक्यूमेंट दिखा के और लोन भी ले सकते हो। इसमें निवेश के लिए डीमेट अकाउंट होना ज़रूरी है क्या? आप जो है बिना डीमेट अकाउंट के भी इसमें जो है निवेश कर सकते हो। डीमेट अकाउंट होना इसमें जो है कंपलसरी नहीं है। बैंकों की नेट बैंकिंग से इसमें निवेश कर सकते हैं क्या? तो हाँ दोस्तों, बैंकों की जो नेट बैंकिंग होती है उसके द्वारा आप जो है इसमें आसानी से जो है एसजीबी स्कीम में निवेश कर सकते हो। एसजीबी स्कीम में ऑफलाइन निवेश कैसे करें? तो अगर आपको ऑफलाइन निवेश करना है तो आप ऑफलाइन निवेश जो है बैंक की शाखाओं में जाके, पोस्ट ऑफिस, स्टॉक एक्सचेंज या stock holding corporation of India के द्वारा जो है आप इसमें ऑफलाइन भी निवेश जो है आसानी से कर सकते हो। निवेश के लिए पैन कार्ड होना ज़रूरी है क्या? हाँ दोस्तों, इसमें एसजीबी स्कीम में जो है निवेश के लिए आपके पास जो है पैन कार्ड होना ज़रूरी है। एसजीबी स्कीम से ख़रीदा हुआ सोना डीमेट अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र करें? तो अगर आप निवेश करते समय अपना डीमेट अकाउंट नंबर डालते हो तो यह सोना आपके जो है डीमेट अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा और आपके डीमेट अकाउंट में जो है यह सोना आपको शो करेगा। वहां से आप इसको आसानी से जो है ज़रूरत पड़ने पर सेल भी कर सकते हो। इसमें मिनिमम व मैक्सिमम कितना सोना खरीद सकते हो? तो आप इस स्कीम के द्वारा मिनिमम एक ग्राम व मैक्सिमम जो है चार के जी तक सोना खरीद सकते हो।
एसजीबी स्कीम का मैच्योरिटी पीरियड कितना होता है? तो इस स्कीम का जो है मैच्योरिटी पीरियड जो है आठ साल का होता है, यानी अगर आठ साल से पहले आप इसको जो है बेचते हो सो, सोने को तो आपको इसमें जो है टैक्स देना पड़ेगा। वह आठ साल के बाद में अगर आप इस सोने को सेल करते हो तो किसी भी प्रकार का कोई भी जो है आपको इस पर टैक्स नहीं देना पड़ेगा। ये थी दोस्तों मेरे मेरी तरफ से क्वेश्चन। अगर आपको कोई और भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं जितना हो सकेगी पूरी हेल्प करूंगा। Thank you.
Dosto video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.